हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे आईपीसी की धारा तीन सौ चौपन के बारे में और उसमें हुए संशोधन के बारे में। वैसे धारा तीन सौ चौपन वो जो है वो आपराधिक बल और हमले से संबंधित है, जो किसी स्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से किया जाता है। तो यहाँ पर धारा तीन सौ चौपन में इसकी जो परिभाषा दी गई है, हम उस पर बात करते हैं। क्या है इसमें? इसमें यह है कि स्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से उस पर हमला करना या आपराधिक बल का प्रयोग करना। आपराधिक बल और हमला इसके संबंध में यदि आप जानना चाहते हैं तो मेरे पिछले वीडियो को देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमला और आपराधिक बल क्या है। तो यहाँ पर यदि आप क्लिक करेंगे तो ये आपको यहाँ से उसका लिंक मिल जाएगा। उसको देखने के पश्चात आप इस वीडियो को देखें, यानी कि धारा तीन सौ चौपन को समझें। तो हम बात करते हैं धारा तीन सौ चौपन में क्या कि जो कोई किसी स्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से या यह संभाव्य जानते हुए कि वह उसकी लज्जा भंग करेगा, तो क्या या उस पर इस, इस तरह का मतलब कि लज्जा भंग करने के आशय से उस पर हमला करेगा या आपराधिक बल का प्रयोग करेगा, वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि कम से कम एक वर्ष होगी, यानी कि अभी जो है कम से कम एक वर्ष और अधिक से अधिक कितनी, यानी कि ज्यादा से ज्यादा कितनी होगी, तो ज्यादा से ज्यादा होगी पांच वर्ष, यानी कि एक वर्ष से कम नहीं होगी और पांच वर्ष तक की हो सकेगी और साथ में ही जुर्माने से भी उसको दंडित किया जाएगा। तो यहां पर हमने देखी धारा तीन सौ चौपन की परिभाषा। धारा तीन सौ चौपन आईपीसी में जो है शुरू से ही जो है, लेकिन इसमें कुछ संशोधन होकर के इसमें धारा तो तीन सौ चौपन क, ख, ग और घ ये जोड़ी गई हैं। हम इससे संबंधित बात कर लेते हैं। क्या है इसमें जो है लैंगिक उत्पीड़न और लैंगिक उत्पीड़न के लिए दंड, यहां पर धारा तीन सौ चौपन का इस प्रकार से जोड़ी गई है, यानी कि लैंगिक उत्पीड़न यानी कि यौन उत्पीड़न के लिए जो है दंड और यौन उत्पीड़न के बारे में यहाँ पर बताया गया। हम देख लेते हैं क्या है। ऐसा कोई निम्नलिखित कार्य, अर्थात कौन-कौन से वो निम्नलिखित कार्य हैं, शारीरिक संपर्क यानी कि किसी स्त्री को टच करना, अग्र क्रियाएं करने या उसको छेड़छाड़ करने, मतलब कि जो है हाथ लगा दिया, टच कर दिया, इस तरह से, क्या जिससे अवांछनीय और लैंगिक संबंध बनाने संबंधी स्पष्ट प्रस्ताव अंतर्वलित हो, यानी कि उसमें ऐसा लग रहा हो कि ये व्यक्ति जो है स्त्री से लैंगिक संबंध बनाने के लिए उत्प्रेरित हो रहा है और स्त्री को भी इसी प्रकार से वो जो है टच कर रहा है और स्त्री इस बात को अच्छे से समझ रही है कि ये व्यक्ति जो है टच कर रहा है, यानी कि लैंगिक संबंध बनाने के लिए ये विवश करना चाहता है। ये पॉइंट पहला। दूसरा क्या है, लैंगिक स्वीकृति के लिए कोई मांग या अनुरोध करना, यानी कि कोई व्यक्ति किसी स्त्री से लैंगिक संबंध यानी कि यौन संबंध बनाने के लिए उससे अनुरोध करता है या मांग करता है। अब तीसरा पॉइंट है, किसी स्त्री की इच्छा के विरुद्ध बलात् अश्लील साहित्य दिखाना, यानी कि किसी स्त्री को ऐसा अश्लील साहित्य नहीं देखना है, उसकी कोई इच्छा नहीं है, इसके बाद भी उसको अश्लील साहित्य दिखाना। और क्या चौथा पॉइंट है, लैंगिक आभासी टिप्पणियां करना, यानी कि यौन उत्पीड़न से संबंधित यानी कि यौन क्रियाओं से संबंधित टिप्पणियां करना, ऐसे कोई वक्तव्य बोलना या ऐसी किसी भाषा का उपयोग करना। ये चार पॉइंट यहां पर बताए गए हैं तीन सौ चौपन का में। अब हम बात कर लेते हैं कि यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है, इन चारों में से कोई भी अपराध करता है, तो उसके लिए दंड का क्या प्रावधान है। तो देखते हैं, ऐसा कोई पुरुष जो उपधारा एक, दो और तीन, मैं कहने का मतलब कौन कौन सी उपधारा एक, दो, तीन, यानी कि शारीरिक संपर्क करना, अग्र क्रियाएं करना, है ना, अवांछनीय अवांछनीय और लैंगिक संबंध बनाना, बनाने की संबंधी जो है स्पष्ट प्रस्ताव करना, या लैंगिक संबंध बनाने की मांग करना, अनुरोध करना, दूसरा पॉइंट जो है, और स्त्री की इच्छा के विरुद्ध उसे अश्लील साहित्य दिखाना। यदि ये तीन प्रकार के अपराध कोई व्यक्ति करता है तो वह कठोर कारावास से, जिसकी अवधि तीन वर्ष तक की हो सकेगी और जुर्म या हो सकेगी, दंडित किया जाएगा, या फिर जुर्माने से भी दंडित किया जा सकता है, या फिर दोनों से भी दंडित किया जा सकता है। अच्छा, एक बात और है, हमने चौथे की बात करी, चौथा भी पॉइंट है ना, लैंगिक आभासी टिप्पणियां करना, यानी कि जो है यौन यौन संबंध से संबंधित जो है ऐसी प्रकार, इस प्रकार की कोई टिप्पणियां करना या इस प्रकार की कोई वक्तव्य देना, तो उसके लिए क्या दंड होगा? उसके लिए यहां पर बताया गया है कि ऐसा कोई पुरुष जो उपधारा चार में विनिर्दिष्ट अपराध करेगा, यानी कि कोई जो है टिप्पणी करेगा, लैंगिक संबंधी कोई टिप्पणी करेगा, जो है यौन संबंधी कोई टिप्पणी करेगा किसी स्त्री पर, तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से, जिसकी अवधि कितनी, एक वर्ष हो सकेगी, दंडित किया जाएगा, या फिर जुर्माने से दंडित किया जा सकता है, या फिर दोनों से ही उसको दंडित किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं आईपीसी की धारा तीन सौ चौपन ख के बारे में, यानी कि आईपीसी की धारा तीन सौ चौपन बी क्या लिखा हुआ है उसमें, इसको भी हम देख लेते हैं। विवस्त्र करने के आशय से, विवस्त्र मतलब निर्वस्त्र करने के आशय से, यानी कि नंगा करने के आशय से स्त्री पर हमला करना या आपराधिक बल का प्रयोग करना। कैसा, यहां पर क्या लिखा हुआ है इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। ऐसा कोई पुरुष जो किसी स्त्री को सार्वजनिक स्थान में विवस्त्र करने या निर्वस्त्र करने होने के लिए, मतलब निर्वस्त्र होने के लिए बाध्य करने के आशय से उस पर हमला करेगा या उस पर आपराधिक बल का प्रयोग करेगा या ऐसे कृत्य का दुष्प्रेरण करेगा, यानी कि उसको प्रेरित करेगा, दुष्प्रेरित करेगा, उकसाएगा उसको कपड़े उतारने के लिए सार्वजनिक स्थान पर, तो क्या वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से, जिसकी अवधि तीन वर्ष हो सकेगी, नहीं जिसकी अवधि कम से कम तीन वर्ष हो सकेगी, कम से कम तीन वर्ष यानी कि तीन साल की सजा तो होना ही होना है, और अधिक से अधिक कितनी हो सकेगी, अधिक से अधिक जो है सात वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित होगा, यानी कि जुर्माना भी लगेगा और तीन वर्ष से कम नहीं और सात वर्ष से अधिक नहीं की सजा भी होगी, यानी कि तीन वर्ष कम से कम तीन साल और ज्यादा से ज्यादा सात साल की सजा उसको होगी यदि कोई व्यक्ति सार्वजनिक स्थान पर किसी स्त्री को निर्वस्त्र करने के लिए आपराधिक बल का या हमले का उपयोग करता है तो। अब हम बात कर लेते हैं आईपीसी की धारा तीन सौ चौपन ग के बारे में। आईपीसी की धारा तीन सौ चौपन सी जिसको अपन कहें, तो उसमें ये लिखा हुआ है दृश्य रतिकता, यानी कि कोई स्त्री इस प्रकार से है कि मान लेते हैं चेंजिंग रूम में वो चेंज कर रही है, कपड़े चेंज कर रही है, या नहाने के स्थान पर, या शौच क्रिया के स्थान पर, या किसी ऐसे स्थान पर जहां पर जो है स्त्री जो है रसी रति क्रिया में संलग्न है, ऐसे समय में वो जानती है कि वो उसके पति के साथ संलग्न है। अब मान लेते हैं कि कोई व्यक्ति ऐसे स्थान पर उसके फोटो इत्यादि खींचता है या उनको एकटक देखता है तो उसके लिए सजा का क्या प्रावधान है, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा, मैं पढ़ देता हूं कि उसमें धारा में के अंतर्गत लिखा क्या है। क्या ऐसा कोई पुरुष जो कोई ऐसा किसी स्त्री को जो उन परिस्थितियों के अधीन, कौन सी परिस्थितियां होंगी वो, जिनमें वह प्रत्याशा करती है, यानी कि वह अपेक्षा करती है। क्या अपेक्षा करती है? कि उसे अपराध करने, उसे अपराध करने वाला या अपराध करने वाले के कहने पर कोई अन्य व्यक्ति देख नहीं रहा है, किसी प्राइवेट कृत्य में लगी किसी स्त्री को एकटक देखेगा या उसका चित्र खींचेगा, उस चित्र को प्रसारित करेगा, तो प्रथम दोष सिद्धि पर, यानी कि पहली बार यदि वो पकड़ा गया, पहली बार यदि वो दोष सिद्ध होता है तो उसके लिए क्या सजा है? तो प्रथम दोष सिद्धि होने पर दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जिसकी अवधि एक वर्ष से कम नहीं होगी, यहां पर कम नहीं होगी, यानी कि एक वर्ष तो होगी ही होगी, और क्या, किंतु तीन वर्ष तक की हो सकेगी, यानी कि तीन साल तक की उसको हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा, या फिर दोनों से, जुर्माना तो साथ में ही है तो दोनों का कोई मतलब नहीं है, तो जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। लेकिन ये कब? जब वो पहली बार दोष सिद्ध होता है। लेकिन यदि वो पहली बार दोष सिद्ध होने के बाद भी अन्य दूसरी तीसरी बार भी यदि दोष सिद्ध होता है तो तब क्या प्रावधान है, हम उसकी बात यहां पर कर लेते हैं। क्या है? द्वितीय अथवा पश्चातवर्ती किसी दोष सिद्धि पर दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष तक, तीन वर्ष से कम नहीं होगी, यानी कि कम से कम तीन साल होगी और सात वर्ष तक की हो सकेगी, यानी कि अधिकतम सात वर्ष की सजा उसको होगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित होगा, यानी कि जुर्माना भी लगेगा और कम से कम तीन साल और ज्यादा से ज्यादा सात साल की सजा भी होगी यदि वो दूसरी बार ऐसा कृत्य करता पाया जाता है या दूसरी बार के बाद कितनी भी बार इस, ऐसा कृत्य करता पाया जाता है। तो यहां पर इस प्रकार से यहां पर हमने इस चीज को समझ लिया। अब हम बात करते हैं अगली जो है, अगली धारा कौन सी है? भारतीय दंड संहिता की अगली धारा, धारा तीन सौ चौपन घ। ये धाराएं जो हैं वो, ये धाराएं जो हैं संशोधन के बाद इसमें जोड़ी गई हैं। जहां आपने देखा होगा निर्भया जो कांड हुआ था उसके पश्चात इन धाराओं को इनमें जोड़ दिया गया है। अब क्या है, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा तीन सौ चौपन ख के अनुसार, यानी कि क ख ग घ, घ के अनुसार, घ यानी कि डी, तीन सौ चौपन डी के अनुसार क्या है, पीछा करना। पीछा करना यानी कि ऐसा कोई पुरुष किसी स्त्री को उससे व्यक्तिगत अन्योन्त्रय क्रिया को आगे बढ़ाने के लिए, यानी कि प्रेम वार्ता आगे बढ़ाने के लिए या लैंगिक क्रिया से संबंधित क्रिया को आगे बढ़ाने के लिए उस स्त्री को उस स्त्री द्वारा स्पष्ट रूप से अनिच्छा जाहिर करने पर या मना करने के बावजूद भी बार बार पीछा करता है और संपर्क करता है या संपर्क करने का प्रयत्न करता है, ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या, जो कोई किसी ऐसी स्त्री को, स्त्री द्वारा इंटरनेट, ईमेल या किसी अन्य प्रारूप इलेक्ट्रॉनिक संसूचना का प्रयोग करने किए जाने की मॉनिटरी करता है, यानी कि उसकी जांच करता है कि वो कौन सा इंटरनेट चला रही, वो क्या चला रही है, फेसबुक चला रही है, व्हाट्सएप चला रही है, इस प्रकार के उसके कृत्य की जांच करता रहता है, उसको बार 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 देखता रहता है, तो क्या मॉनिटरी करता है। तो ये जो कहा जाएगा, ये कहा जाएगा कि वो इस प्रकार से मतलब पीछा करता है, किसी स्त्री का पीछा करता है। परंतु ऐसा आचरण जो है पीछा करने की कोटि में नहीं आएगा। कौन सा आचरण? जो विधि पूर्वक किया जा रहा हो या किसी ऐसे पुरुष को सरकार द्वारा या न्यायालय न्यायालय द्वारा निर्धारित किया गया हो कि वह ऐसी स्त्री की जांच वगैरह करे, तो फिर ये जो है उस अपराध की कोटि में नहीं आएगा। हम देख लेते हैं कौन कौन से काम हैं जो अपराध की कोटि में नहीं आएंगे। कौन से? ऐसा कार्य अपराध के निवारण या पता लगाने के प्रयोजन के लिए किया जाता था और पीछा करने के अभियुक्त पुरुष को राज्य द्वारा अपराध के निवारण और पता लगाने के लिए ही उत्तरदायित्व सौंपा गया था। यदि ऐसा कोई व्यक्ति था तो वो जो है इस अपराध के अंतर्गत दोषी नहीं है, यानी पीछा करने का वो दोषी नहीं माना जाएगा। और कौन? ऐसा कार्य विधि पूर्वक यदि किया जा रहा है तब वह भी पीछा करने की कोटि में नहीं आएगा। और तीसरा कौन सा? विशिष्ट परिस्थितियों में ऐसा आचरण या कार्य युक्तियुक्त और न्यायोचित हो तो तो भी वह इस कोटि में नहीं आएगा। अब हम देख लेते हैं इसके लिए सजा कितनी होगी। कोई व्यक्ति किसी स्त्री का पीछा करता है तो सजा कितनी होगी। कोई जो कोई पीछा करने का अपराध करता है, प्रथम दोष सिद्धि होने पर दोनों में से किसी भी भांति का कारावास जो तीन वर्ष तक का हो सकेगा और जुर्माने से दंडित किया जाएगा, यानी तीन वर्ष की सजा भी हो सकेगी, तीन वर्ष तक की सजा भी हो सकेगी और जुर्माना भी होगा। लेकिन यदि दूसरी बार या उसके बाद उसके बाद कई बार यानी पश्चातवर्ती दोष सिद्धि होने पर किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि पांच वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। तो यहां पर हमने देखा आईपीसी की धारा तीन सौ चौपन और चौपन के बाद क, ख, ग, घ यानी कि इन चार धाराओं के बारे में, यानी कि ये जो धाराएं हैं ये स्त्री के विरुद्ध किए जाने वाले अपराध से संबंधित हैं, स्त्री की लज्जा भंग से संबंधित अपराध हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।